Hello everyone, so once again welcome back to my channels. आज हम लोग 12th class का फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे biology का, जो चैप्टर का नाम है जीवों में जनन। इस चैप्टर स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को कुछ बातें बता देना चाहते हैं। देखो, हम यहाँ पे हर एक टॉपिक को समझाएंगे, समझ में आप लोगों को आ भी जाएगा, बस लिखने के चक्कर में मत रहो। जितना चीज़ हो सके दिमाग में मेंटलिटी रखो, लेकिन अभी से बहुत टाइम है, 12th के exam, बोर्ड का exam अभी तक टाइम है, लेकिन समझने का सबसे ज़्यादा कोशिश करो। समझ के लिखोगे तो ज़्यादा समझ में आएगा, लेकिन रट्टा मार के पढ़ोगे तो मज़ा नहीं आएगा। इसलिए हम लोग यहाँ पे सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि हम लोग ज़्यादा आप लोगों को याद करवाने का कोशिश करेंगे, ज़्यादा यहाँ पे समझाने का कोशिश करेंगे। आपको समझ में आ गया उसके बाद आप लोग इस तरह से PDF भी चाहिए तो PDF भी हम आप लोगों को प्रोवाइड करवा देंगे। ये जो PDF दिखाई दे रहा है, ये आप लोगों को PDF चाहिए तो इस WhatsApp number पे यहाँ पे क्लिक करो, आराम से आप लोगों को मैसेज करो कि ये चैप्टर नंबर हमको चाहिए PDF, आराम से हम वहाँ पे प्रोवाइड कर देंगे। तो I hope कि आप सब ये सब चीज़ बातें समझे होंगे। तो इस चीज़ को अच्छे से आप लोग जो भी पढ़ाया जाए उस चीज़ को समझो, लिखने का ज़्यादा ट्राई मत करो, ज़्यादा समझने का कोशिश करो, ठीक है। तो आज हम लोग पढ़ेंगे जीवों में जनन। जीवों में जनन क्या होता है? तो हर एक जीव जानते हैं कि अपना जनन क्रियाएं करते रहता है। जैसे मनुष्य गए, दादा पापा, फिर हम, ऐसे ही हम लोग का पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहता है। यही हमारा जनन होता है। ये प्लांट में भी होता है और मनुष्य में भी होता है, एनिमल्स में भी होता है। हर एक जानवर भी अपना प्रजनन करते हैं। तो हर एक टॉपिक को यहाँ पे देखेंगे। तो हम लोग जानते हैं हमारा सबसे फर्स्ट टॉपिक है जीवन अवधि। तो हम लोग जानते हैं हर एक जीव का जीवन अवधि अलग अलग होता है। जैसे मनुष्य हो गया, मनुष्य 70 साल 60 साल तक जीता है, इससे ज़्यादा भी जी सकता है। सभी चीज़ का जीवन का अवधि होता है। सबसे पहले यहाँ देख लेते हैं जीवन अवधि क्या होता है। तो जीवन अवधि उसे कहते हैं, हर एक जीव, हर एक जो जंतु अपने जैसे एक संतान उत्पन्न करता है। उत्पन्न करने के बाद मृत्यु तक का ये जो काल होता है उसी काल को हम कहते हैं जीवन का अवधि। यही होता है जीवन अवधि। बचपन से जब बच्चा होने के बाद मृत्यु के पहले तक का इसके बीच का जो काल होता है, इसी काल को हम कहते हैं जीवन अवधि। I wish कि आपको ये समझ में आ गया होगा। हम लोग जानते हैं हर एक चीज का अलग अलग जीवन अवधि होता है।
जैसे कि तितली को ले लेते हैं, ये भी एक जीव है, ये 1 से 2 हफ्ता तक जीवित रहता है। यहीं पे एक कौवा को ले लेते हैं तो ये कौवा 15 साल तक ही जीवित रहता है। यहीं पे एक तोता को ले लेते हैं तो तोता 140 साल तक जीवित रहता है। लेकिन यहाँ पे दोनों का आकार जो होता है, कौवा और तोता, दोनों का साइज क्या होता है, सेम होता है। दोनों एक साइज के ही होते हैं, कौवा या फिर तोता, दोनों का सेम साइज होता है। इस साइज के आधार पर इनका जीवन काल को निर्धारित नहीं किया जा सकता है। हम लोग जानते हैं कि कौवा जो है ये 15 साल तक जीता है, तोता जो है 140 साल तक जीता है, लेकिन दोनों का आकार सेम है, लेकिन जीवन अवधि अलग अलग होता है। हमारी जो गाय माता होती है ये 25 साल तक ही जीवित रहती है। हमारा जो घोड़ा होता है ये 25 से 30 साल तक जिंदा रहता है। कछुआ जो होता है, कछुआ 100 से 150 साल तक जिंदा रहता है। मच्छर जो होता है 14 दिन से 56 दिन तक जीवित रहता है। ये सब चीज का अलग अलग जीवन अवधि होता है। बहुत बहुत सारा प्लांट हो गए जो कि बड़े बड़े प्लांट्स भी, उन लोगों का भी जीवन अवधि अलग अलग होता है। जो कि हम लोग जानते हैं कि जो बरगद का पेड़ होता है, उसका ये जो बरगद का पेड़ है, इसका जीवन काल 1000 से लेके 1500 तक साल तक जीवित रह सकता है। हम लोग घबरा गए कि 1000 से ज़्यादा बरगद का पेड़ जीवित रहता है, 1000 से 1500 साल तक जीवित रहता है। एक इतना विशाल होता है पेड़, इतना जीवन अवधि बहुत ज़्यादा होता है बरगद का पेड़ का। I wish कि सब आप लोग समझ गए होंगे। ये जो आप लोग को पेज दिखाई दे रहा है, इस पेज को भी स्क्रीनशॉट करिए, उसके बाद अगले पेज को हम समझाने का कोशिश करेंगे। अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे जीवों में जनन। हर एक जीव जंतु अपने जैसा एक संतान का जन्म देता है और वो जन्म देने के बाद बच्चे से फिर किशोरावस्था, फिर बड़ा, फिर एडल्ट, फिर बड़ा हो जाता है, फिर वो बूढ़ा होके उसकी मृत्यु हो जाती है। ये क्रिया हमेशा पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहती है। हर एक जीव या प्लांट्स में ये क्रियाएं चलते रहती है। इसी को हम कहते हैं जीवों का जनन। हम लोग जानते हैं कि जीवों का जनन दो प्रकार का होता है, एक होता है अलैंगिक और दूसरा होता है लैंगिक। एक होता है अलैंगिक और दूसरा होता है लैंगिक। इसी को इंग्लिश में कहते हैं असेक्सुअल और एक सेक्सुअल। ये दो प्रकार के होते हैं। और सेक्सुअल हम उसे कहते हैं जो अपना संतान उत्पत्ति करने के लिए नर और मादा, मेल और फीमेल की आवश्यकता नहीं होती है। ये जो अपना संतान उत्पत्ति करते हैं सेम टू सेम जैसा रहते हैं वैसे ही संतान का उत्पत्ति करते हैं। ये एक दूसरे के समान होने के कारण इसी को हम कहते हैं क्लोन। फिर से एक बार समझाते हैं। असेक्सुअल मतलब अलैंगिक हम उसे कहते हैं जिसमें मेल और फीमेल मतलब नर और मादा की आवश्यकता प्रजनन करने के लिए नहीं होती है। इससे जो प्रजनन की क्रिया मतलब जो बच्चे होते हैं वो एकदम सेम टू सेम जैसे उसकी ऊपर वाला पीढ़ी होती है वैसे ही नीचे वाली ये भी संतान उत्पत्ति होती है। ये दोनों एक समान होने के कारण इन्हें क्या कहा गया है? क्लोन। ये दोनों एक समान होने के कारण इसे क्लोन नाम दिया गया है। तो I wish कि आपको ये अलैंगिक समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं लैंगिक क्रिया। लैंगिक क्रिया हम उसे कहते हैं इसमें जन्म ले देने के लिए नर और मादा मतलब मेल फीमेल दोनों की आवश्यकता होती है। ये क्या होते हैं? असेक्सुअल होते हैं। एक ही प्रजाति के दो मेल फीमेल एक दूसरे से मिलने के बाद जो संतान का उत्पत्ति करते हैं इसी को हम कहते हैं क्या? लैंगिक क्रिया। ये हो गया लैंगिक। अलैंगिक और लैंगिक I wish की समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे ये जो फिगर दिखाई दे रहा है, ये जो पिक्चर दिखाई दे रहा है, इसको स्क्रीनशॉट करिए। इसमें हर एक चीज आप लोगों को लिखा हुआ है और आप लोगों को समझा भी दिए इस चीज को। ऐसे ही आप लोगों को हर एक टॉपिक को जल्दी से अच्छे से एक ही वीडियो या दो वीडियो में समझा दिया जाएगा। ओके, अब देखते हैं अगला टॉपिक। अब यहाँ पे अगले टॉपिक को समझेंगे जिस टॉपिक का नाम है विखंडन, मतलब इसको इंग्लिश में फिजन कहते हैं। विखंडन हम उसे कहते हैं प्रकार की कोशिका होता है, उस कोशिका में एक केंद्रक होता है। अगर केंद्रक से अलग अलग डिवाइड कर दिया जाए तो अलग अलग नए दो अपना अपना निर्माण कर लेते हैं। इसी से 2 से 4, 4 से 8 हो जाते हैं। सबसे आसान एक एग्जाम्पल लिखते हैं अमीबा। ये हो गया हमारा अमीबा। अमीबा में ये बीच वाला एक केंद्रक होता है और यहाँ पे एक और हम अमीबा ले लिए, इसमें भी एक केंद्रक होता है। अब यहाँ पे अलग से एक, अब यहाँ पे अलग अलग दो केंद्रक हो गए हैं। ये जो हाँ अमीबा है, अगर इसे बीच से किसी कारण से ये टूट जाता है, लेकिन ये यहाँ से टूटेगा तो ये अलग अलग अपना प्रजनन नहीं कर पाएगा। अगर ये न्यूक्लियस में से थोड़ा सा भी हिस्सा एक साइड या एक साइड आ जाएगा या किसी कारण ये दोनों अलग अलग टूटने के कगार पे आ जाते हैं और टूट के अलग अलग क्रिया हो जाती है। ये भी अगले बार टूटेगा तो एक नए अमीबा का निर्माण कर लेगा, ये भी अपना एक नए अमीबा का निर्माण कर देगा। तो हम लोग जानते हैं एक से क्या हो गया, ये दो हो गया, और ये दो से क्या होगा, अब यहाँ पे दो दो बन गया, मतलब एक से कितना बन गया, दो दो चार दो छः। इस तरह से ये क्या होता है, विखंडन करके अपना प्रजनन करते हैं। I wish कि आपको ये भी समझ में आ गया होगा कैसे विखंडन हो जाता है और दूसरे एक एक से दो चीज का निर्माण हो जाता है, ये होते हैं। इसी को हम एक प्रकार से कहते हैं कोशिका विभाजन। ये एक प्रकार के जन्म की प्रक्रिया होती है, मतलब अपने आप को डिवाइड करके दो अलग अलग कर देते हैं, इस प्रकार की इनकी जन्म की प्रक्रिया होती है। अब यहाँ पे अगला हम टॉपिक देखेंगे मुकुलन। इसको स्क्रीनशॉट करिए, ये जो पेज दिखाई दे रहा है। उसके बाद हम अगला टॉपिक को देखते हैं मुकुलन। मुकुलन अगला यहाँ पे टॉपिक है, ये हो गया मुकुलन की प्रक्रिया। मुकुलन किसे कहते हैं, हम लोग जानते हैं कि अपने जैसा प्रजनन करने के बाद जो कली होती है खुद से वहां से टूटकर अलग हो जाती है, उसी को हम कहते हैं मुकुलन। जैसे कि ये हम लोग देख लिए, ये एक बना, इससे अलग कलिया बना, इतना सारा अलग अलग बना है ये कलिया, फिर ये अलग बना है, अलग बनने के बाद फिर यहाँ पे अलग बनते गए, यहाँ से फिर ये अलग होते जाता है, इसी ये कलिया टूटकर अलग हो जाता है। एक समय आता है कि ये टूटकर अलग हो जाता है, इसी को हम कहते हैं मुकुलन। ये जो फिगर है पेनिसिलियम की कोनिडिया इसे कहते हैं, और यहाँ जो एक फिगर है जिसको हाइड्रा कहते हैं, ये जो हाइड्रा दिखाई दे रहा है इसमें ये मुख हो गया, इससे एक कलिया उत्पन्न हो रहा है, जिस कलिया को हम कहते हैं ये कलिया। यहाँ से एक कली बना, उसी आकार का बन रहा है, उसी शेप का बनेगा, आगे जाके उसी आकार का बन गया और सेम टू सेम वैसे ही बन गया। बनने के बाद ये जो कली होता है किसी कारण से यहाँ से टूटकर अलग हो जाता है और एक अलग से प्रजनन की क्रियाएं कर लेता है, तो हम इसे ही कहते हैं क्या, मुकुलन। ये क्रियाएं हर चीज में अलग अलग होता है, मनुष्य में अलग होता है, प्लांट्स में अलग होता है। तो यहाँ पे ये दोनों हम प्लांट्स को देख लिए हैं, जिससे हम कहते हैं अलैंगिक जनन। ये अलैंगिक जनन में आते हैं। ये कलियां अलग होकर फिर अपना प्रजनन कर लेती हैं। ये मुकुलन क्या हो गया, अलैंगिक जनन हो गया।
और यहाँ पे जो फिगर आपको दिखाई दे रहा है इस चीज को स्क्रीनशॉट करिए, उसके बाद हम अगला टॉपिक को बताते हैं। यहाँ पे हम लोग देखेंगे कायिक जनक में क्या होता है। कायिक जनक में एक आंखें होती है, बहुत सारी आंखें होती है। आंखें से कलिका बन जाती है, कलिका से वो अपना प्रजनन करने लगती है। कैसे करती है, जैसे कि ये एक आलू हो गया, आलू को हम बना दिए, आलू में इस टाइप का ये आंख होता है। अगर आंख से ये बड़ा इस तरह से अंकुरित आंख हो जाता है, बड़ा आंख हो जाता है। बड़ा आंख होने के बाद ये प्रजनन की क्रियाएं करने लगता है। इससे ये प्रजनन की क्रियाएं होने लगती है। इस तरीका से कलिका में ये क्या होता है, आलू में होता है, अदरक में होता है, अदरक में भी वैसे ही होता है। इसमें अदरक में जड़ वगैरह होते हैं, लेकिन ये जो होता है इस दोनों को हम करते हैं पर्वसंधि कहते हैं, एक दूसरे से मिला होता है। अगर इसी में अदरक में इस तरह से एक कलिका हो जाता है, इससे अगला ये प्रजनन की क्रियाएं करने लगता है इसी कलिका से। ये सिर्फ क्या होता है, सिर्फ प्लांट्स में भी होता है। यहाँ जो ये सब फिगर देख रहे हैं, इस चीज को हम लोग वैसे ही बनाएंगे, इस चीज को अपने नोट डाउन में। तो ये कायिक जनक को भी स्क्रीनशॉट करिए, उसके बाद अगले टॉपिक को हम यहाँ पे समझाते हैं। हर एक टॉपिक को यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप एकदम आसानी से आप लोगों को समझ में आएगा, क्योंकि आपको परेशानी ना हो किसी भी चीज में। देखते हैं यहाँ पे लैंगिक जनक, अलैंगिक जनक तो यहाँ पे खत्म हो गया। अब यहाँ पे देखते हैं लैंगिक जनक। लैंगिक जनन हम उसे कहते हैं जिसमें नर और मादा दोनों की आवश्यकता से गैमेट का निर्माण होता है। गैमेट से दोनों एक दूसरे से मिलकर जायोड बन जाते हैं। इस प्रकार के संतति को हम इस प्रकार से ये उत्पन्न होते रहता है, जनन की क्रियाएं चलते रहता है मेल और फीमेल से दोनों को अटैच में रहने के बाद। इसी क्रिया को हम कहते हैं लैंगिक क्रिया। लैंगिक क्रिया हम लोग जानते हैं कि ये लैंगिक क्रिया प्लांट्स में भी होता है। प्लांट्स भी एक दूसरे के मेल और फीमेल एक दूसरे के करीब रहते हैं, इसी क्रियाओं से उन दोनों में भी जनन की क्रियाएं उत्पन्न होती है। ये मनुष्य में भी होता है और प्लांट्स में भी होता है। अब यहाँ पे हम अगला टॉपिक देखेंगे। अलैंगिक तो समझ में आ गया किसे कहते हैं। अब यहाँ पे हम अगला टॉपिक देखेंगे किशोरावस्था। किशोरावस्था हम उसे कहते हैं हर एक जीव जंतु, जैसे मनुष्य को ले लिए, बच्चा से जब बड़ा होने लगता है, जैसे कि मनुष्य 12 साल के ऊपर एज में आता है, उसे हम किशोरावस्था कहते हैं।
जैसे कि मनुष्य में मेल में शरीर बड़ा होने लगता है, शरीर का वृद्धि होने लगता है, हर एक जगह बाल आने लगते हैं शरीर में, जैसे स्पर्म वगैरह बनने लगते हैं। मनुष्य में भी वैसे ही लड़की में भी हो जाता है, फीमेल में भी होता है, मेंस्ट्रुएशन साइकिल चालू हो जाता है। इस अवस्था में स्तन का विकास होने लगता है। इसी साइकिल, इसी चक्र को हम कहते हैं किशोरा अवस्था। ये सब हो गया, हर एक जीव में होता है, मनुष्य में होता है और प्लांट्स में भी होता है। प्लांट्स में भी जब पौधा छोटा से बड़ा होने लगते हैं, बड़ा होने के बाद उसमें कलियां खुद खिलने लगता है, उसी कलियां को हम कहते हैं, कली को हम कहते हैं किशोरावस्था। ये हर प्लांट्स में भी किशोरावस्था होता है। प्लांट्स को भी हम कहते हैं क्या, अलैंगिक जनक, अलैंगिक जनन प्लांट्स में भी होता है। बांस प्रजाति के जो होते हैं, बांस प्रजाति के एक प्लांट्स है जो कि 50 से 100 वर्ष की अवस्था में एक बार ही वो अपना प्रजनन की क्रियाएं करते हैं। ये हो गया हमारा किशोरा अवस्था। I wish कि ये सब आपको समझ में आ रहा होगा। इस पेज को स्क्रीनशॉट करिए और इसके बाद वाला ये जो पेज दिखाई दे रहा है इसको भी स्क्रीनशॉट करिए। इसमें इस दोनों चीज को मैंने इस पेज में अच्छे से डिस्कस करके यहाँ पे लिख दिया है, यहाँ पे आप लोग को समझा दिए और यहाँ पे इस चीज को लिख दिया गया है। अब यहाँ पे हम लोग अगला टॉपिक को देखते हैं। ओके, यहाँ पे अब हम लोग देखेंगे मदर चक्र मतलब ओएस्ट्रल साइकिल। ओएस्ट्रल साइकिल किसे कहते हैं? जन्म प्रावस्था के दौरान फीमेल में जब अंडाणु बनते हैं उसी को हम कहते हैं क्या, मदर चक्र। ये क्या होता है, फीमेल में अंडाणु का निर्माण करता है। ये हमेशा होते रहता है। जैसे कि मैं मतलब मनुष्य का बात करें तो मनुष्य में स्तनधारी जो भी होते हैं सब में ये सब क्रियाएं होती हैं। जैसे मनुष्य में फीमेल का बात करें तो उनमें ये मदर चक्र चलते रहता है, हर मंथली चलते रहता है। उस समय अंडाणु का निर्माण होता है। उसी अंडाणु से जब स्पर्म एक दूसरे से मिल जाते हैं, मिलने के बाद ये गैमेट एक दूसरे से मिल जाता है। ये गैमेट एक दूसरे से मिल के निषेचन करता है। निषेचन करने की घटनाएं ये सब क्रियाएं में होती है जिससे हम मदर चक्र बोलते हैं। मदर चक्र में ही सबसे पहले अंडाणु का निर्माण होता है। अंडाणु का निर्माण होने के बाद आगे की प्रक्रिया होती है। अभी हम यहाँ पे मदर चक्र पढ़ेंगे, इसके बाद आगे देखेंगे निषेचन क्या होता है। निषेचन होने के बाद गैमेट कैसे एक दूसरे से मिल जाते हैं, मिलने के बाद वे भ्रूण का निर्माण कैसे करते हैं। हम लोग जानते हैं ये क्रियाएं हर एक जीव जंतु में होता है, इसी के कारण प्रजनन की क्रियाएं होते रहता है। जैसे कि ये मनुष्य में अभी मैंने बता दिया, ये सब जानवरों में होते हैं। और एक इम्पोर्टेंट बात हम बता रहे हैं कि जो जंगलों में रहते हैं उन लोगों का मौसम तो उन लोगों का सभी सुविधा तो होता नहीं है। जो जंगल में जानवर रहते हैं उन सुविधा के हिसाब से उनको मौसम के हिसाब से उसका मदर चक्र चलता है, मदर चक्र चलता है मौसम के हिसाब से। अनुकूल मौसम होने के बाद उनका मदर चक्र बनता है, मतलब अंडाणु का निर्माण होता है। उसके बाद निषेचन के बाद उनका प्रजनन की क्रियाएं होती हैं। मतलब भगवान इतना अच्छे से सब चीज़ को बताया है कि मनुष्य है तो इसके लिए कोई टाइम टेबल नहीं है, लेकिन जो जंगलों में जानवर रहते हैं उनके लिए टाइम टेबल बना दिया है, मतलब मौसम के हिसाब से बना दिया है कि अगर ठंडा का मौसम आए, कोई जीव पैदा हुआ तो ठंडा से मरे नहीं, इसलिए मौसम के हिसाब से जंगलों में जो रहते हैं उनको इस तरीका से परिवर्तन कर दिया है कि ये मौसम में ही वो अपना अंडाणु का निर्माण करेंगे। जिसे जो मनुष्य से होता है, मनुष्य से जो होता है मतलब फीमेल से जो होता है, उसी चीज को हम कहते हैं सूत्री अवस्था चक्र। लेकिन जो अनुकूल मौसम में जो रहते हैं, जैसे कि जंगलों में रहते हैं, उनको कहते हैं सूत्रीनिष्ठ। इसी को हम कहते हैं मौसम प्रजनन। मौसम के हिसाब से अपना वो प्रजनन करते हैं, जैसे कि उनके जो शिशु पैदा होंगे उसमें कोई क्षति ना हो। I wish कि सबको ये समझ में आ रहा होगा। यहाँ पे जो नोट डाउन पेज दिखाई दे रहा है इसको स्क्रीनशॉट करिए, उसके बाद हम अगला टॉपिक को बताते हैं।
इस वीडियो को यहीं पे एंड करना पड़ रहा है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा लंबा वीडियो हो जा रहा है। पार्ट 1 वीडियो में इतना सब चीज़ को मैंने समझा दिया, पार्ट 2 आने वाला वीडियो में हर एक टॉपिक को समझाकर इस चैप्टर को कंप्लीट कर देंगे और उसके बाद का आने वाला जो चैप्टर रहेगा उसमें इसका सॉल्यूशन भी, ncert का सारा सॉल्यूशन भी कर देंगे। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो विथ बेल और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, बाय बाय, बाय बाय पगलू, बाय बाय।